Welcome to free bird and pet animal channel. आज मैं आपके साथ एक Rabbit का स्टोरी शेयर करूंगी। इस स्टोरी से पता चलेगा कि Rabbit कितना वाइज है, मतलब वो उसका ब्रेन कैसे यूज़ करता है।
एक दिन एक Rabbit खेती से गाजर उठा के ला रहा था अपने फैमिली के साथ शेयर करके खाने के लिए। तो उस टाइम क्या हुआ, जब वो आ रहा था तो आते टाइम उसे एक फॉक्स मिला। हम सबको पता है फॉक्स बहुत क्लेवर होते हैं और फॉक्स हमेशा चालाकी से दूसरे से दूसरे का खाना खाते हैं। तो फॉक्स ने क्या किया, फॉक्स ने Rabbit को बोला, हे Rabbit, आज मुझे चांस मिला, आज मैं तुम्हें खाने वाला हूँ। तो Rabbit को समझ गया है कि फॉक्स अभी उसको पकड़ेगा। तो Rabbit ने बोला, ओके ओके, आप मुझे खा सकते हो, बट एक मिनट ठहरो, मेरे बात सुनो, उसके बाद मुझे खाओ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। तो Rabbit भी बहुत क्लेवर था, तो उसने एक प्लान सोचा अपने मन में और बोला कि ये जो गाजर मैं लेके जा रहा हूँ वो मैं मेरे एक फैट अंकल के लिए लेके जा रहा हूँ, तो उसके बाद मैं ये गाजर मेरे अंकल को दे के आता हूँ, उसके बाद आप मुझे खा सकते हो। तो फॉक्स ने क्या सोचा, ठीक है कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे पीछे पीछे आऊँगा और मैं तुम्हारे अंकल को भी देखूँगा, अगर वो फैट है तो उसको खाने में और मज़ा आएगा। तो फॉक्स ने बोला ठीक है, मैं तुम्हारे साथ आता हूँ और कैरेट देने के बाद मैं तुमको खा लूँगा। तो Rabbit ने बोला ठीक है आ जाओ। तो पीछे पीछे गया और जाने के बाद क्या हुआ, वो Rabbit उसको एक लायन के डेन के पास लेके गया। तो फॉक्स को कुछ समझ में नहीं आ रहा था, वो पीछे पीछे जा रहा था और बोला, मैंने मेरा जो गाजर था वो मेरे अंकल को दे दिया, वो डेन के अंदर बैठे हैं।
और जब लायन के डेन के पास गया तो Rabbit ने क्या किया, वो कैरेट को फेंक दिया उस डेन के अंदर।
तो फॉक्स ने क्या सोचा, पहले मैं उसको खाता हूँ, तो डेन के अंदर जंप मारा और लायन ने पकड़ लिया और खा लिया। ये स्टोरी से हमें ये मॉरल मिलता है, अगर हम छोटे हो तो कोई बात नहीं है, पर हमारा ब्रेन को हमेशा यूज़ करना चाहिए। Always use use your brain. तो आप अगर छोटे हो तो कोई दिक्कत नहीं, पर मुश्किल के वक्त समझदारी से काम करना चाहिए। Thank.